को नमस्कार, मैं Vimal Kumar Yadav, assistant professor political science government PG college Behror के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात की शक्तियां और कार्य, ये जो टॉपिक है, ये जो सेकंड ईयर के जो विद्यार्थी हैं और एमए फाइनल में एक पुस्तक चलती है भारतीय शासन एवं राजनीति, उसके सिलेबस का हिस्सा तो है ही। इसके अलावा जो विद्यार्थी दिल्ली पुलिस, राजस्थान पुलिस, पटवारी, ग्राम सेवक, SSC, army, air force, navy, railway, banking, UPSC या आरपीएससी के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उन सब के लिए बेहद उपयोगी है, क्योंकि राज्यपाल की शक्तियां और कार्यों से कंपटीशन में अनेक सवाल पूछे जाते हैं। तो आइए चर्चा करते हैं राज्यपाल की शक्तियों और कार्यों के बारे में। राज्यपाल, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि राज्यपाल राज्य की कार्यपालिका का प्रमुख होता है, संवैधानिक प्रमुख होता है। राज्यपाल को केवल कूटनीतिक, सैनिक और आपातकालीन शक्तियां प्राप्त नहीं हैं, बाकी उसकी शक्तियां राष्ट्रपति के समान होती है। राष्ट्रपति के पास कूटनीतिक शक्ति भी होती है, सैनिक और आपातकालीन शक्तियां होती है, लेकिन राज्यपाल के पास ऐसी कूटनीतिक, सैनिक और आपातकालीन शक्तियां नहीं होती। बाकी उसकी शक्तियां जो है राष्ट्रपति से मिलती जुलती हैं। तो सबसे पहले राज्यपाल की कार्यपालिका शक्तियों के बारे में बात करते हैं। एग्जीक्यूटिव पावर्स को लेकर अपन बात करते हैं कि राज्यपाल की कार्यपालिका शक्तियां क्या-क्या हैं। अनुच्छेद एक सौ चौवन में लिखा गया है कि राज्य की समस्त कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी तथा इसका प्रयोग वह संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करेगा। यानी राज्य के जितने भी प्रशासनिक कार्य हैं वो सारे के सारे राज्यपाल के नाम से किए जाते हैं। संविधान में लिखा गया है कि उन कार्यों को छोड़कर जिसमें संविधान द्वारा यह अपेक्षित है कि राज्यपाल स्वयं विवेक से कार्य करे, राज्य के कार्यों में सहायता और परामर्श देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान मुख्यमंत्री होगा। यानी राज्यपाल को स्वयं विवेक की शक्तियां भी प्राप्त हैं तथा राज्यपाल अपनी शक्तियों का प्रयोग मंत्रिपरिषद के परामर्श के अनुसार करता है। अब राज्यपाल की कार्यपालिका शक्तियां कौन-कौन सी हैं? अनुच्छेद एक सौ चौंसठ के तहत राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है तथा मुख्यमंत्री के परामर्श से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। ये अनेक कॉम्पिटिशन में आ चुका है बच्चों, आपको ध्यान रखना है। मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन से अनुच्छेद के तहत होती है? एक सौ चौंसठ के तहत होती है। कौन करता है? राज्यपाल करता है। मुख्यमंत्री होता है, नियुक्त होता है या निर्वाचित होता है या चयनित होता है या मनोनीत होता है, आपको याद रखना है मुख्यमंत्री नियुक्त होता है। नियुक्त कौन करता है? राज्यपाल। कौन से अनुच्छेद के तहत? एक सौ चौंसठ के तहत। और मुख्यमंत्री के अलावा जो अन्य मंत्री चुने जाते हैं, राज्यपाल मुख्यमंत्री के परामर्श से उनको नियुक्त करता है।
राज्यपाल अनुच्छेद एक सौ चौसठ के तहत मुख्यमंत्री सहित अन्य मंत्रियों को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाता है। आपको ये ध्यान रखना है कि प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और मंत्री परिषद के जो सदस्य होते हैं वो पद के साथ साथ गोपनीयता की शपथ भी लेते हैं, यानी दो शपथ लेते हैं। राज्य का प्रत्येक मंत्री राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है। इसका मतलब यह है कि मुख्यमंत्री सहित मंत्री व्यक्तिगत रूप से राज्यपाल के प्रति उत्तरदायी होते हैं, लेकिन सामूहिक रूप से वो विधानसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। राज्यपाल मनमर्जी से किसी मुख्यमंत्री को नहीं हटा सकता जब तक मुख्यमंत्री को और उसकी मंत्री परिषद को राज्य की विधानसभा का विश्वास प्राप्त है, राज्य की विधानसभा में बहुमत प्राप्त है, तब तक राज्यपाल मन मर्जी से मुख्यमंत्री या अन्य मंत्रियों को नहीं हटा सकता है। आगे जो चीज़ आपको ध्यान रखनी है, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ, इसके अंदर मुख्यमंत्री के कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं। राज्यपाल चाहे तो राज्य के प्रशासन या कोई विधान संबंधी प्रस्ताव होते हैं उनके बारे में मंत्रिपरिषद के निर्णयों को मुख्यमंत्री के माध्यम से जान सकता है। किसी एक मंत्री के निर्णय को संपूर्ण मंत्रिपरिषद के समक्ष रखवा सकता है और राज्य के शासन के बारे में सूचनाएँ प्राप्त कर सकता है। तो मुख्यमंत्री के जो कर्तव्य हैं वो अनुच्छेद एक सौ सड़सठ में है। इसके अलावा राज्यपाल राज्य के जो उच्च अधिकारी होते हैं, जैसे महाधिवक्ता है, लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष और सदस्य है, राज्य निर्वाचन आयोग है, राज्य वित्त आयोग है, राज्य अल्पसंख्यक आयोग है, राज्य महिला आयोग है, राज्य एससी आयोग है, एसटी आयोग है, इन सभी आयोगों के जो अध्यक्ष और सदस्य हैं वो राज्यपाल के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। इसके अलावा राज्यपाल विश्वविद्यालयों का खुद चांसलर होता है। जितनी भी यूनिवर्सिटी राज्य में होती है उनका चांसलर यानी कुलाधिपति कौन होता है? राज्यपाल होता है, तथा वह राज्य के उपकुलाधिपति यानी वाइस चांसलर्स की नियुक्ति करता है। वाइस चांसलर को कुलपति भी कह दिया जाता है। इसमें गलत प्रिंट है, इसमें आपको ध्यान रखना है। कुलाधिपति चांसलर राज्यपाल होता है, उपकुलाधिपति जो है वो वीसी होता है, वाइस चांसलर होता है, जिसे कुलपति भी कहा जाता है। यानी उपकुलाधिपति या कुलपति वाइस चांसलर को कहते हैं, वीसी को कहते हैं। उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश हैं उनकी नियुक्ति के बारे में राष्ट्रपति को परामर्श देता है। ये आपको ध्यान रखना है कि उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं वो राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, लेकिन उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के बारे में राज्यपाल राष्ट्रपति को सलाह देने का कार्य करता है। यदि किसी राज्य के अंदर संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत राज्यपाल राष्ट्रपति शासन के लिए राष्ट्रपति को कह सकता है, और राष्ट्रपति शासन यदि लागू हो जाता है तो राज्यपाल राष्ट्रपति के एजेंट के रूप में, प्रतिनिधि के रूप में राज्य का शासन चलाता है। और इस अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का बहुत बार दुरुपयोग भी हुआ है कि केंद्र सरकार के इशारे पर चयनित राज्य की जो सरकारें थी उनको बर्खास्त कर दिया गया, वहाँ मनमाने तरीके से राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया। तो राज्यपाल की भूमिका पर भी सवाल उठते रहे हैं।
राज्य सूची के विषय हैं, उन पर राज्यपाल का संपूर्ण अधिकार है। समवर्ती की सूची के विषयों पर उसका तब तक अधिकार है जब संसद द्वारा बनाए गए कानून से राज्य द्वारा बनाए गए कानून का कोई विरोध नहीं हो। इसके अलावा राज्यपाल को यदि इस, इस बात का समाधान हो जाता है कि राज्य की विधानसभा में एंग्लो इंडियंस का विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन को मनोनीत कर सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन मनोनीत करता है और राज्यपाल यदि चाहे तो राज्य की विधानसभा में एक एंग्लो इंडियन मनोनीत कर सकता है। यद्यपि एंग्लो इंडियन सभी राज्यों में नहीं है, इसलिए सभी राज्यों में एंग्लो इंडियंस की नियुक्ति की व्यवस्था नहीं है। जैसे राजस्थान में राज्यपाल एंग्लो इंडियंस राज्य विधानसभा में मनोनीत नहीं करता है। इसके अलावा राज्यपाल जो विधान परिषद होती है उसकी कुल सदस्य संख्या के एक बटा छह सदस्यों को मनोनीत करता है। ऐसे व्यक्ति जो साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा और सहकारिता के क्षेत्र में विशेष अनुभव और ज्ञान रखते हों, राज्यपाल उन व्यक्तियों को एक राज्य विधान परिषद की कुल सदस्य संख्या के एक बटा छह मनोनीत कर सकता है। तो ये सहकारिता आंदोलन वाली जो बात है वो विशेष बात है, आपको ध्यान रखनी है। विधायी शक्तियां कौन-कौन सी हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है कि राज्यपाल जो है विधानमंडल का एक अंग होता है। जैसे राष्ट्रपति संसद का अंग होता है, संसद के अंग होते हैं लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। उसी प्रकार विधानमंडल के अंग होते हैं विधानसभा, यदि किसी राज्य में विधान परिषद है तो विधान परिषद और राज्यपाल। राज्यपाल की विधायी शक्तियां कौन-कौन सी हैं? अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत राज्यपाल राज्य विधानमंडल के एक या दोनों सदनों का समय-समय पर सत्र बुला सकता है या उनका सत्रावसान कर सकता है। लेकिन इस बात का ध्यान रखेगा कि दो सत्र के बीच में छः माह से अधिक का अंतर नहीं हो और एक वर्ष में कम से कम दो सत्र अवश्य बुलाए जाएं। राज्यपाल मुख्यमंत्री के परामर्श पर विधानसभा को भंग भी कर सकता है, विघटित भी कर सकता है। अनुच्छेद एक सौ पिचहत्तर के तहत राज्यपाल विधानसभा में या विधान परिषद वाले राज्यों में संसद के उस विधानमंडल के किसी एक सदन में या दोनों सदनों में अभिभाषण कर सकता है और विधानमंडल में कोई विधेयक लंबित है तो उसके बारे में या अन्य किसी विषय के बारे में वह विधानसभा या विधान परिषद को संदेश भेज सकता है। जब प्रत्येक आम चुनाव होते हैं तो उस प्रत्येक आम चुनाव के पश्चात तथा वर्ष का जो पहला सत्र होता है, बजट सत्र, उसमें राज्यपाल विधानसभा या विधान परिषद दोनों में एक साथ या किसी प्रत्येक सदन में अलग-अलग अभिभाषण कर सकता है। चाहे तो विशेष अभिभाषण भी कर सकता है दोनों सदनों में या अलग-अलग। इसके अलावा जब कोई भी विधेयक होता है उसे कानून बनने के लिए, जैसे मैंने आपको बताया कि संसद ने कोई कानून पास कर दिया तो उसे कानून बनने के लिए राष्ट्रपति की अनुमति की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार राज्य विधानमंडल के द्वारा कोई कानून, विधेयक पारित कर दिया जाता है तो उस विधेयक को कानून बनने के लिए राज्यपाल की अनुमति की आवश्यकता होती है। अब ये राज्यपाल उस विधेयक के बारे में अनुच्छेद 200 में यह प्रावधान किया गया कि राज्यपाल राज्य विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को स्वीकृत कर सकता है, अस्वीकृत कर सकता है, पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है या राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित कर सकता है। यानी उसके पास चार ऑप्शन होते हैं कि राज्य विधानसभा ने कोई विधेयक पारित किया, वह उस पर हस्ताक्षर करके स्वीकृति दे दे, हस्ताक्षर करने से मना कर दे, पुनर्विचार के लिए लौटा दे या राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित कर दे। स्वीकृति देने या न देने का कार्य राज्यपाल मंत्रिपरिषद के परामर्श से करता है, लेकिन पुनर्विचार के लिए लौटाने या राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित करने का कार्य वह स्वविवेक से करता है। लेकिन एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि यदि उच्च न्यायालय की शक्तियों में कटौती करने वाला कोई विधेयक राज्य विधानमंडल के द्वारा पारित किया जाता है तो राज्यपाल के लिए यह आवश्यक है, बाध्यकारी है कि वह उस विधेयक को राष्ट्रपति के विचार के लिए अवश्य आरक्षित करेगा। यानी उच्च न्यायालय की शक्तियों में कटौती करने वाले विधेयक को राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए आवश्यक रूप से जो है आरक्षित करेगा। इसके अलावा राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। अनुच्छेद 213 के तहत राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है। इसमें आपको ध्यान रखना है एक दो तीन यानी 123 के तहत राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है तथा 213 के तहत राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है। अब कई बार बड़े घुमा के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक बार आरएस के एग्जाम में पूछा गया कि अध्यादेश जारी करना राष्ट्रपति की है, शक्ति है, कार्य है, दोनों ही नहीं है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपको याद रखना कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति राष्ट्रपति और राज्यपाल की शक्तियां हैं। ये राज्यपाल इस शक्ति का प्रयोग उस समय करता है जब राज्य की विधानसभा या विधान परिषद का सत्र नहीं चल रहा हो और राज्यपाल को ये लगे कि ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हो गई हैं कि तत्काल कार्रवाई करना आवश्यक है, क्योंकि विधानसभा और विधान परिषद का तो सत्र नहीं चल रहा, तो उस समय विशिष्ट परिस्थितियों में कार्रवाई करने के लिए राज्यपाल जो है अध्यादेश जारी कर सकता है अनुच्छेद 213 के तहत। राज्यपाल को अध्यादेश जारी करने की जो शक्ति है वो राज्य सूची के विषयों तथा समवर्ती की सूची के विषयों पर प्राप्त है तथा कुछ ऐसे विषय होते हैं जिन पर अध्यादेश जारी करने से पहले राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति आवश्यकता है। ऐसे कौन से विषय हैं? यानी वो मामले जिनको विधानमंडल में पेश करने से पहले राष्ट्रपति की पूर्व स्वीकृति की आवश्यकता हो तथा ऐसे विषय जिन्हें राज्यपाल जो है राष्ट्रपति के विचार के लिए आवश्यक आरक्षित करता हो, उन विषयों पर अध्यादेश जारी करने के लिए उसे राष्ट्रपति की अनुमति लेनी पड़ती है। राज्यपाल जो अध्यादेश जारी करता है उसका बल और प्रभाव वही होता है जो राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधि का होता है। जब अध्यादेश कब जारी करता है? जब विधानमंडल का सत्र नहीं चल रहा हो, विधानसभा या विधान परिषद का सत्र नहीं चल रहा हो। जब इन दोनों सदनों का सत्र चल जाता है तो सत्र प्रारंभ होने के छह सप्ताह में विधानमंडल के द्वारा राज्यपाल का अध्यादेश स्वीकृत होना आवश्यक है। यदि वो छह सप्ताह में स्वीकृत नहीं होता है तो वह स्वतः ही समाप्त मान लिया जाता है। यदि विधानमंडल अध्यादेश को स्वीकृति दे देता है तो वह कानून बन जाता है।
तो ये आपको ध्यान रखना है। यदि मान लो विधानसभा और विधान परिषद की बैठक अलग अलग हुई, पहले विधानसभा की शुरू हुई, बाद में विधान परिषद की हुई, तो छह सप्ताह की तिथि विधान परिषद जब शुरू हुई उससे मानी जाएगी, यानी बाद की डेट मानी जाएगी। वित्तीय शक्तियाँ भी प्राप्त हैं। प्रत्येक सत्र के प्रारंभ में राज्यपाल जो बजट होता है उसका लेखा जोखा वित्त मंत्री के माध्यम से विधानमंडल के समक्ष रखवा जा, रखवाता है। इसके अलावा जो धन विधेयक होते हैं, धन विधेयक राज्यपाल की पूर्व अनुमति से ही पेश किए जा सकते हैं। अनुदान की मांगे, पूरक और अतिरिक्त अनुदान की जो मांगे हैं वो विधानमंडल में राज्यपाल की स्वीकृति से ही पेश की जा सकती हैं। इस प्रकार जो राज्य के जो इमरजेंसी फंड होता है, आकस्मिक निधि होती है, वो भी राज्यपाल के नियंत्रण में होती है और इस आकस्मिक निधि से खर्च के लिए वह सरकार को अग्रिम राशि स्वीकृत कर सकता है। इसके अलावा वह राज्य लोक सेवा आयोग और विभिन्न आयोगों के प्रतिवेदन को विधानमंडल के सामने रखवाता है और जो नियंत्रक और महालेखा परीक्षक का जो प्रतिवेदन है राज्य के आय व्यय के बारे में, उसे विधानमंडल के समक्ष वह रखवाता है। जुडिशियल पावर भी राज्यपाल को होती है अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत। ये आपको ध्यान रखना है कि राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति अनुच्छेद बहत्तर के तहत प्राप्त है और राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति अनुच्छेद एक सौ इकसठ के तहत प्राप्त है। किन विषयों पर प्राप्त है? जिन विषयों पर राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है, राज्य सूची के विषयों पर राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार होता है तो राज्य सूची के विषयों पर राज्यपाल के दिए गए दंड को क्षमा कर सकता है, परविलंब कर सकता है, परिहार कर सकता है, विलंब कर सकता है, स्थगित कर सकता है। लेकिन ये चीज आपको ध्यान रखनी है कि राज्यपाल को यह शक्ति राज्य सूची और समवर्ती सूची के विरुद्ध किए गए अपराधों के संबंध में ही प्राप्त है। संघ सूची के विषयों के विरुद्ध किए गए अपराध के बारे में, मृत्युदंड को लेकर या किसी सेना न्यायालय के द्वारा किए गए कोर्ट मार्शल या सेना न्यायालय द्वारा दिए गए दंड के बारे में क्षमादान की शक्ति राष्ट्रपति के पास है, राज्यपाल के पास नहीं है। ये क्वेश्चन कई बार कंपटीशन में आ चुका है कि मृत्युदंड को क्षमा करने का अधिकार किसको है? राष्ट्रपति को है, राज्यपाल को नहीं है। केंद्रीय विधि के विरुद्ध किए गए अपराधों के बारे में, इसके अलावा सेना न्यायालय के द्वारा दिए गए दंड को भी राष्ट्रपति क्षमा कर सकता है, राज्यपाल क्षमा नहीं कर सकता। राज्यपाल केवल राज्य सूची और समवर्ती सूची के विषयों के विरुद्ध किए गए अपराध के बारे में कर सकता है। यदि आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि राज्यपाल मृत्युदंड को क्षमा नहीं कर सकता, लेकिन राज्यपाल मृत्युदंड पर विराम कर सकता है, मृत्युदंड का लघुकरण कर सकता है, मृत्युदंड का प्रविलंब कर सकता है, क्षमा नहीं कर सकता। मृत्युदंड को क्षमा करने का कार्य केवल राष्ट्रपति करता है। और राष्ट्रपति की तरह राज्यपाल भी अपनी क्षमादान की जो शक्ति है इसका प्रयोग मंत्रिपरिषद के परामर्श के आधार पर करता है। इसके अलावा राज्य विधानमंडल के जो सदस्य हैं उनके चुनाव को लेकर यदि कोई विवाद हो जाए तो राज्यपाल केंद्रीय निर्वाचन आयोग के परामर्श से उनकी निर्हता या उनकी अयोग्यता के बारे में निर्णय करता है। लेकिन राज्य विधानमंडल के सदस्य के दल बदल को लेकर कोई अयोग्यता उत्पन्न होती है तो उसका फैसला स्पीकर करता है।
यह आपको ध्यान रखना है। दल बदल को लेकर कोई अयोग्यता उत्पन्न होती है तो उसका फैसला स्पीकर करता है, विधानसभा का यदि सदस्य है तो। लेकिन यदि चुनाव को लेकर कोई विवाद है तो चुने जाने को लेकर विवाद होता है राज्य विधानमंडल सदस्य को लेकर, तो राज्यपाल उसका फैसला केंद्रीय निर्वाचन आयोग के परामर्श से करता है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति के समय राष्ट्रपति राज्यपाल से परामर्श करता है, लेकिन राज्यपाल की भूमिका केवल परामर्शदाता की है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को लेकर। लेकिन ये जो जिला और सत्र न्यायाधीश नियुक्त किए जाते हैं और अधीनस्थ न्यायाधीश नियुक्त किए जाते हैं, ये सब राज्यपाल नियुक्त करता है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के परामर्श से। स्वविवेक की शक्तियां भी अनुच्छेद एक के तहत दी गई है। मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रपति को संविधान द्वारा स्पष्ट रूप से कहीं नहीं लिखा है कि स्वविवेक की शक्तियां प्राप्त हैं, यानी राष्ट्रपति को संविधान द्वारा स्वविवेक की शक्तियां नहीं दी गई हैं, लेकिन राज्यपाल द्वारा संवैधानिक रूप से राज्यपाल को स्वविवेक की शक्तियां दी गई हैं। और ये क्वेश्चन कॉलेज लेक्चर में आया हुआ है कि स्वविवेक की शक्तियां प्राप्त हैं राष्ट्रपति को संविधान द्वारा, संविधान द्वारा स्वविवेक की शक्तियां किसको दी गई हैं? राष्ट्रपति को, राज्यपाल को, दोनों को, दोनों को नहीं। तो उसका राइट आंसर होगा राज्यपाल को ही स्वविवेक की शक्तियां दी गई हैं, जिनका प्रयोग वह मंत्रिपरिषद के परामर्श के बिना करता है। अब ये स्वविवेक की शक्तियां दो प्रकार की हैं, एक तो संविधान में उल्लेखित, दूसरी परिस्थितिजन्य। संविधान में उल्लेखित कौन कौन सी स्वविवेक की शक्तियां उसको प्राप्त हैं? जैसे अनुच्छेद 200 के तहत राज्यपाल राज्य विधान मंडल द्वारा राष्ट्रपति के विचार हेतु आरक्षित कर सकता है, यानी किसी विधेयक को चाहे तो राष्ट्रपति के लिए विचार के लिए भेज सकता है। दूसरा, राज्य विधानमंडल द्वारा पारित किसी विधेयक को वह विधानमंडल के पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है, ये उसका स्वविवेक है। किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश करना, यदि राज्यपाल को ये लगता है कि राज्य का शासन संवैधानिक प्रावधानों के अनुरूप नहीं चल रहा, तो ये उसका स्वविवेक है कि वह राष्ट्रपति को राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश उस राज्य में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के तहत कर दे। इसके अलावा अनुच्छेद दो सौ तेरह के तहत किसी अध्यादेश को राष्ट्रपति की अनुमति के लिए रख सकता है। तो ये संविधान द्वारा दे स्वविवेक की शक्तियाँ। कुछ परिस्थितिजन्य भी स्वविवेक की शक्तियाँ उसको प्राप्त हैं, जैसे राज्य की विधानसभा में किसी भी दल या गठबंधन को स्पष्ट बहुमत नहीं प्राप्त हो, कोई भी दल या गठबंधन सरकार बनाने की स्थिति में नहीं हो, तो उस समय मुख्यमंत्री की नियुक्ति में वह अपने स्वविवेक का प्रयोग कर सकता है। यदि विधानसभा राज्यपाल को यह लगता है कि मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद ने विधानसभा में बहुमत खो दिया है, बहुमत को लेकर उसे संदेह होता है, तो वह कह सकता है कि मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद जो है वह अब विश्वास मत हासिल करे विधानसभा में, और यदि विश्वास मत उसको लगता है कि विश्वास मत हासिल करने में असमर्थ हैं तो वह उनको त्यागपत्र देने के लिए कह सकता है। यदि वह त्यागपत्र नहीं दे तो राज्यपाल मंत्रिपरिषद को भंग कर सकता है, मुख्यमंत्री को बर्खास्त कर सकता है।
किसी महत्वपूर्ण मामले पर विचार करने के लिए वह विधानसभा का सत्र बुला सकता है। राज्यपाल को ये लगता है कि मुख्यमंत्री के पास बहुमत नहीं है और वह सत्र भी नहीं बुलाना चाहता, तो राज्यपाल खुद सत्र बुलाकर उसे विश्वास हासिल करने के लिए कह सकता है। विधानसभा भंग करने के मामले में राज्यपाल सामान्यतः मुख्यमंत्री के परामर्श के अनुसार कार्य करता है, लेकिन यदि राज्यपाल को यह लगे कि मुख्यमंत्री के पास विश्वास मत नहीं है तो विधानसभा भंग करने के परामर्श को वह चाहे तो मान सकता है, चाहे तो इनकार कर सकता है। इसके अलावा राज्यपाल स्वयं विवेक से मुख्यमंत्री सहित किसी मंत्री के विरुद्ध भ्रष्टाचार के आरोपों में मुकदमा दायर करने की अनुमति दे सकता है। राज्यपाल द्वारा जो अपने स्वयं विवेक से कार्य किए जाते हैं उसका अंतिम निर्णय करता भी वह होता है और उसके द्वारा जो किए गए कार्य हैं उनको इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि उसका ये कार्य स्वयं विवेकानुसार था या नहीं। एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन आए हुए हैं कंपटीशन में आपको देखने हैं। राज्यपाल विधानसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के कितने व्यक्तियों को मनोनीत कर सकता है? एक को। राष्ट्रपति लोकसभा में दो कर सकता है, राज्यपाल विधानसभा में एक कर सकता है। विधान परिषद के कितने सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत होते हैं? एक बटा छह सदस्य मनोनीत होते हैं। ये एक बटा छह सदस्य कौन होते हैं? जिनको साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा और सहकारिता आंदोलन के क्षेत्र में विशेष ज्ञान और अनुभव हो। राज्यपाल विधानमंडल का सत्र बुला सकता है, सत्रावसान कर सकता है और विधानसभा को भंग कर सकता है अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर के तहत। लेकिन विधानसभा में किसी सत्र को सत्र के दौरान स्थगित करने का जो कार्य किया जाता है, जैसे बोलते हैं ना विधानसभा की कार्रवाई स्थगित कर दी गई, विधानसभा की कार्रवाई स्थगित करने का अधिकार स्पीकर के पास होता है। राज्यपाल जो है साल में कम से कम दो सत्र बुलाएगा तथा उन दो सत्रों के मध्य छह माह से अधिक का गैप नहीं होना चाहिए। राज्य विधानमंडल द्वारा पारित विधेयक जब राज्यपाल की अनुमति के लिए भेजा जाता है तो अनुच्छेद 200 के तहत उसके पास कौन-कौन से विकल्प हो सकते हैं? राज्यपाल विधेयक को अनुमति दे दे, अनुमति ना दे, विधेयक को पुनर्विचार के लिए लौटा दे या विधेयक को राष्ट्रपति के विचारार्थ आरक्षित कर दे। कौन से कौन से ऐसे विधेयक है जिनको राज्यपाल पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता? तो वह है धन विधेयक। क्यों? क्योंकि धन विधेयक राज्यपाल की अनुमति लेकर ही पेश किया जाता है। जब उसकी अनुमति लेकर ही पेश किया गया था तो फिर वह उसको पुनर्विचार के लिए नहीं लौटा सकता। आपको ये ध्यान रखना है कि सरोजनी नायडू, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है कंपटीशन में, कि भारत की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो यह आपको ध्यान रखना है कि भारत की प्रथम महिला राज्यपाल जो थी वो सरोजनी नायडू थी। यह आपको ध्यान रखना है कि भारत की प्रथम महिला राज्यपाल सरोजनी नायडू थी और राज, उत्तर प्रदेश राज्य की राज्यपाल उन्हें बनाया गया था। जम्मू कश्मीर राज्य में राज्यपाल शासन भी लागू हो सकता है और राष्ट्रपति शासन भी लागू हो सकता है। ये क्वेश्चन भी कई बार आया हुआ है कि राज्यपाल सोने के पिंजरे में कैद चिड़िया है, ये किसका कथन है? ये सरोजनी नायडू का ही कथन है। जम्मू कश्मीर राज्य में 1956 से पहले राज्यपाल को सदर रियासत कहते थे। वहाँ पर मुख्यमंत्री जो था उसको वजीर आजम कहते थे और राज्यपाल को सदर रियासत कहते थे। बाद में इनके पदनाम बदलकर जम्मू कश्मीर में मुख्यमंत्री और राज्यपाल कर दिए गए। राज्यपाल और मंत्रिमंडल का कैसा संबंध होना चाहिए, इसके लिए 1970 में राष्ट्रपति ने भगवान सहाय समिति का गठन किया था।
भारत में सर्वप्रथम तमिलनाडु के जो राज्यपाल थे प्रभुदास पटवारी, उनको बर्खास्त किया गया था 1980 में। ऐसे कौन से विधेयक है जिनके लिए राज्यपाल के लिए यह बाध्यकारी है कि वह उन विधेयकों को राष्ट्रपति के विचार के लिए आवश्यक रूप से रखे? तो वो है उच्च न्यायालय की शक्तियों में कमी करने वाले विधेयक। यदि किसी विधानमंडल के सदस्य के चुनाव को लेकर कोई विवाद हो जाता है तो उसका फैसला कौन करता है? राज्यपाल करता है। किसके परामर्श से करता है? केंद्रीय चुनाव आयोग के परामर्श से करता है। लेकिन दल बदल के आधार पर कोई अयोग्यता उत्पन्न हो जाती है तो उसका फैसला विधान परिषद का सदस्य है तो विधान परिषद का सभापति करेगा, और यदि विधानसभा का सदस्य है तो उसका फैसला स्पीकर करेगा। अध्यादेश जारी करने की शक्ति राज्यपाल को 213 के तहत है, राष्ट्रपति को 123 के तहत है। राज्यपाल अध्यादेश कब का जारी करता है? जब विधानमंडल यानी विधानसभा और विधान परिषद का सत्र नहीं चल रहा हो और ऐसी परिस्थितियां उत्पन्न हो गई हो जिसमें तुरंत कार्रवाई करना आवश्यक हो। विधानमंडल का सत्र प्रारंभ होने के बाद अध्यादेश कितने समय तक अस्तित्व में रहता है? छह सप्ताह तक। अगर छह सप्ताह में अनुमोदन हो जाता है तो कानून बन जाता है, अन्यथा समाप्त हो जाता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति कौन से अनुच्छेद के तहत प्राप्त है? तो अनुच्छेद 161 के तहत प्राप्त है। राज्यपाल को क्षमादान की शक्ति किन विषयों पर प्राप्त है? जिन विषयों पर राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है, यानी राज्य सूची और समवर्ती सूची के बारे में उसको क्षमादान की शक्ति प्राप्त है। किसी विश्वविद्यालय का कुलाधिपति कौन होता है? चांसलर राज्यपाल होता है। उपकुलाधिपति, जिनको कुलपति भी कहते हैं, वो वाइस चांसलर्स होते हैं। आपका असाइनमेंट है कि आप राज्यपाल की शक्तियां और कार्यों का वर्णन करेंगे। इस असाइनमेंट को आप कॉलेज के व्हाट्सएप ग्रुप में या मेरे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करेंगे। इस वीडियो को लेकर कोई क्वेश्चन, कोई क्वारी आपके दिमाग में हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं, कॉलेज के ग्रुप में भेज सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में भी आप अपनी समस्या लिख सकते हैं, उसका उचित समाधान हमारे द्वारा किया जाएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।